हेलो गाइस, कैसे हैं? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो देखिए, सुबह सुबह नाश्ते में हम बना रहे हैं मैगी आयुष्मान के लिए। आयुष्मान को सुबह सुबह मैगी खाना है तभी स्कूल जाना है, नहीं तो वो स्कूल नहीं जाएंगे। और उधर हमारे यहाँ इलेक्ट्रिशियन भी आ चुके हैं पंखे वगैरह फिट करने के लिए। तो ये पंखे रखे हुए थे तो हमें ऊपर लगवाने हैं, तो दोनों पंखे हम लगवा देंगे आज। 3 पंखे हैं हमारे पास, वैसे हमें 5 पंखों की ज़रूरत थी, तो 3 हमारे पास रखे हुए थे, तो ये हम आज फिट करवा दे रहे हैं। तो एक हमारा लग चुका है, दूसरा भी लगने जा रहा है, तीसरा भी हमारा लग जाएगा। तो आज हमारा ये पंखे का काम ख़त्म हो जाएगा। 2 पंखे हमारे बचेंगे तो हम बाद में उनको लगवा लेंगे, क्योंकि ये दोनों पंखे ज़रूरी थे तो इसलिए हमने लगवा लिया है दोस्तों। और ये देखिए, हमारी ननंद जी हैं जो कि सुबह सुबह सूर्यदेव की पूजा कर रही हैं, उनको जल चढ़ा रही हैं। और इधर थोड़ा सा हमारा काम और भी छूटा हुआ था, तो जितना भी टूटा फूटा काम था वो हम सब करवा ले रहे हैं धीरे धीरे।
और अब हम जा रहे हैं कहीं घूमने, बाहर जाना है हमें, घूमने जाएंगे और उसके बाद आएंगे तो फिर हम खाना बनाएंगे। हम कहीं और घूमने नहीं जा रहे हैं, यहाँ पड़ोस में ही जाना है हमें, तो वहीं हम जाएंगे। थोड़ा सा काम भी है, उसको निपटा के हम जल्दी से आ जाएंगे और फिर हम खाना बनाएंगे। आज आयुष्मान स्कूल नहीं गए हैं, बिटिया दोनों चली गई थी। सुबह सुबह बहुत तेज़ से यहाँ पर बारिश हो रही थी, बारिश होने की वजह से बिटिया तो चली गई, लेकिन भैया नहीं गए हैं क्योंकि उनको थोड़ा सर्दी जुकाम बुखार था, इसलिए वो 3 दिनों से छुट्टियां ही कर रहे हैं, घर पर ही रह रहे हैं। और आज भी वो घर पर ही हैं। तो सुबह सुबह ही इनकी टीवी चल जाती है। तो देखिए ये अपनी मूवी में लगे हुए हैं, ये कार्टून मूवी देखते रहते हैं और उसी में लगे हुए हैं। ये देखिए बैठे हुए हैं, बस बिस्तर पकड़े रहते हैं, लेटे रहते हैं पूरा दिन। जब ये स्कूल नहीं जाते हैं तो इनके यही काम रहते हैं। फिर कहीं बाहर घूमने भी नहीं जाएंगे, इनको डर भी रहता है कि अगर हम बाहर घूमने जाएंगे तो मार खाएंगे, इसलिए वो बिल्कुल भी घूमने नहीं जाते हैं। बस टीवी देखते हैं, टीवी टीवी सिर्फ टीवी, चाय नाश्ता खाना, बस यही उनका काम रहता है।
तो अभी हम आ चुके हैं और अब हम खाने की तैयारी करने जा रहे हैं दोस्तों। अभी हम चावल साफ़ कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा कूड़ा नहीं है चावल में, लेकिन फिर भी साफ़ करने रहते हैं। एक आधे धान है जो कि चावल में है, तो हम वही निकाल रहे हैं। और इसके बाद अभी हम सब्जी बनाएंगे, दाल बनाएंगे, चावल बनाएंगे। तो दाल मैंने चढ़ा दी है पकने के लिए और इधर सब्जी सलाद वगैरह निकाल के रख लेंगे फ्रिज से बाहर, ताकि थोड़ा सा ये नॉर्मल हो जाए। क्योंकि फ्रिज में जब हम सलाद रख देते हैं, खीरा गाजर टमाटर रखते हैं, तो बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाता है। तो ठंडे ठंडे खाने से सर्दी जुकाम भी हो सकता है, तो इसलिए हम 1 घंटे पहले ही ये सारी चीज़ें निकाल कर बाहर रख देते हैं। और हम सब्ज़ी बनाएंगे शिमला मिर्च और आलू। तो शिमला मिर्च रखे हुए थे, तो आज हम शिमला मिर्च की ही सब्ज़ी पकाएंगे दोस्तों।
शिमला मिर्च को हमने धो लिया है और अब हम इसको काट लेंगे और काटने के बाद हम शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी बनाएंगे। आप लोग कैसे बनाते हो शिमला मिर्च की सब्ज़ी मुझे ज़रूर बताना दोस्तों। बहुत सारे लोग तो भरवा शिमला मिर्च की सब्ज़ी पसंद करते हैं और किसी किसी को काट के पसंद है, तो ये हम आज काट के ही बनाएंगे। भरवा हम बिल्कुल नहीं बना रहे हैं, कभी कभी भरवा भी बनाते हैं जब मन होता है, लेकिन आज हमारा सब्जी खाने का मन है दाल के साथ। तो दाल तो मेरी पक रही है, तो देखिए दाल भी पक चुकी है। कुकर हमने उतार के रख दिया है नीचे और अब हम सब्जी का इंतज़ाम करेंगे दोस्तों। सवेरे सवेरे हमने नाश्ते में घुघरी बनाई थी, तो देखिए हमने चने भिगोए थे तो वही हमने घुघरी बनाई है। ये हमारी खुशी को बहुत ज़्यादा पसंद है, इनके पापा को भी बहुत ज़्यादा पसंद है, तो इसीलिए हमने घुघरी बनाई थी। तो ये बच्चे खा के गए भी हैं और थोड़ा सा जो बच गया है ये हम लोग अभी लंच के टाइम पे इसको फिनिश करेंगे। तो अब हम सब्जी छौंक देंगे दोस्तों। आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी हम बना रहे हैं, तो आलू और शिमला मिर्च की सब्ज़ी बना लेंगे। और दाल हमारी पूरी तरह से पक चुकी है, दाल में अभी तड़का बाकी है, तो दाल में तड़का भी हम लगा देंगे बाद में। ये दाल हम सादी ही छौंकेंगे, इसमें हम बहुत ज़्यादा मिर्च मसाले नहीं डालेंगे क्योंकि आयुष्मान को मिर्च मसाले बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो इसलिए हमने सब्ज़ी बना ली है क्योंकि इनके पापा को थोड़ा चटपटा ही पसंद है, तो इसलिए बच्चों के लिए दाल बनती है जो सादी ही रहती है। कभी कभी फ्राई भी कर देते हैं क्योंकि बच्चे फ्राई दाल नहीं खाते हैं, उनको कड़वा लगता है। और अब हम सलाद काट लेंगे क्योंकि खाने का टाइम हो रहा है, 1 बजने वाले हैं। सब्जी हमारी पक रही है, दाल हमारी पक चुकी है और दाल पकने के बाद हमने चावल भी पकने के लिए रख दिए हैं, चावल भी हमारे पक जाएंगे। 1 बजे तक हमें किसी भी हाल में खाना कंप्लीट करना होता है दोस्तों। 1 बजे तक हमारा पूरा खाना बन जाना चाहिए क्योंकि हस्बैंड 1 बजे आ जाते हैं, बच्चे हमारे 2 बजे तक आते हैं, तो इसलिए 1 बजे तक हम खाना वाना बना के बिल्कुल फ्री हो जाते हैं। 12 बजे हम स्टार्ट करते हैं खाना बनाना, कभी कभी 11:30 से भी स्टार्ट कर देते हैं। सलाद हमने काट लिया है और सलाद को हम रख देंगे। अभी आप देख सकते हैं कि हमारा चावल पक रहा है एक तरफ और एक तरफ हमारी सब्जी पक रही है, तो सब्जी लगभग पकने ही वाली है और चावल में भी सीटी आ जाएगी अभी, तो चावल भी हमारा पक जाएगा क्योंकि आयुष्मान घर पर हैं। मैंने आपको बता दिया पहले ही कि वो घर पर ही हैं, तो उनको भूख जल्दी लगती है, इसलिए हमें उनके लिए दाल चावल सब्जी बनाना ज़्यादा ज़रूरी है। रोटियां हम बाद में सेंक लेंगे, उसकी कोई इतनी ज़्यादा टेंशन नहीं है क्योंकि जब सब लोग आएंगे रोटियां तभी गरम गरम बनाते हैं। आयुष्मान को रोटी नहीं पसंद है, वो रोटी नहीं खाते हैं, उनको दाल चावल सब्जी ही चाहिए होता है, तो उनको हम दाल चावल सब्जी खिला देंगे। जैसे ही सीटी आएगी थोड़ी देर के बाद हमारा खाना बनकर तैयार हो जाएगा और आयुष्मान को हम खाना खिला देंगे दोस्तों।
बच्चे भी जब स्कूल से आते हैं, वैसे तो टिफ़िन लेकर ही जाते हैं, लेकिन जब बाद में आते हैं तो उनको बहुत भूख लगती है। 2 बजे बच्चे बहुत भूखे हो जाते हैं, इसलिए हम कोई भी काम ऐसा नहीं रखते हैं जो कि हम 2 बजे के बाद करें। तो देखिए आयुष्मान दाल चावल और सब्जी खा रहे हैं, इनको बहुत पसंद है अरहर की दाल। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। Thank you.